Sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार। आज का ये वीडियो हम रिपीट कर रहे हैं, रिव्यू कर रहे हैं एक बुनाई का, ऐसे आप समझ सकते हैं। ये 72 नंबर वीडियो है जिसमें टोपी में ये डिज़ाइन डाला गया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं। ये डिज़ाइन आप किसी भी चीज़ में डाल सकते हैं, sweater में भी डाल सकते हैं, वहाँ भी बहुत अच्छा लगेगा। तो एक बहन को, बिन्नी बहन को थोड़ी सी समझने में असुविधा हुई, उसका हमें खेद भी है, लेकिन उन्होंने कमेंट करके बताया तो इस बात की मुझे खुशी भी है कि मुझे ये बात समझ में आई कि कहीं थोड़ी सी समझने में असुविधा है, इसलिए हम ये दूसरा वीडियो आज बना रहे हैं। ये देखिए, जो बातें ध्यान देने की हैं, नौ के गुणा से मल्टीपल ऑफ नाइन स्टिचेस की ज़रूरत है। नौ के गुणा से फंदे चाहिए, एक एक रंग की चार चार सलाइयाँ buni jayengi, जिसको हम कहते हैं पैटर्न रिपीट। तो ये आप समझिए कि ये 24 सलाइयों के बाद दोहराया जाएगा। अगर मैं 24 सलाइयाँ लिखकर बताऊं तो उसको आप फिर दोहराना कर पाएंगे, तो वो इतना बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए हमने आठ सलाइयाँ बताकर और उसके बाद हमने ये आपको ट्रिक बता दी कि आपको कैसे आगे डिज़ाइन को फॉलो करना है, कैसे आपका डिज़ाइन बुने कि इस तरह से ये सीढ़ियाँ आ जाएं। और अगर आप ये बुन रहे हैं, बुनेंगे, तो फिर अगर आपको थोड़ा सा फंदे साइड में एडजस्ट करने की ट्रिक भी आ जाती है। अगर आपके नौ के गुणा से फंदे नहीं हैं, थोड़े प्लस माइनस हैं, तो उसको भी आप थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं sweater वगैरह में। टोपी में आप ज़रूर नौ के गुणा से ही फंदे डालें, तभी वो सुंदर बनेगी। तो शुरू करते हैं हम डिज़ाइन। ये हमारे फंदे हैं। अब हम जो ए कलर है, जो डार्क वाला रंग है, उसको हम ए कलर कह रहे हैं और उससे अब हम शुरू करेंगे। तो पहले छह फंदों को हम सीधा बुन रहे हैं। एक ये बात भी हमें ध्यान देनी है कि जो फंदे बुने जाएंगे वो दोनों तरफ से सीधे ही बुने जाएंगे। तो सीधा फंदा बुनना आना चाहिए और फंदों को स्लिप कराना आना चाहिए। तो ये हमने छह फंदे सीधे बुने, उसके बाद ये एक फंदे को हम स्लिप करा रहे हैं, बिना बुने उतार रहे हैं। अगले एक फंदे को बुन रहे हैं, फिर एक और फंदे को बिना बुने उतार रहे हैं। ये हमें पूरी लाइन में दोहराना है। छह फंदे हमने सीधे बुने, सिक्स स्टिचेस। वीडियो अंत तक ध्यान से देखने की जरूरत है। फिर एक फंदे को बिना बुने उतारा और फिर अगले फंदे को बुना और इसको बिना बुने उतारा। तो इस तरह से रो वन हम पूरी करेंगे। पहली सिलाई के लास्ट में हम आए, बिना बुने उतारा, इसको बुना और इसको बिना बुने उतारा। अब हम दूसरी सिलाई रो टू, उल्टी सिलाई है, ये इसी तरह से बुनी जानी है। जो बिना बुने हुए हमारा फंदा है इसको ये हमने उतार लिया और ये ऊन को हम सामने की तरफ ले गए, इसको हमने सीधा बुना। ये ऊन को हमें अंदर लाना है, फिर बिना बुने हुए फंदे को उतारना है और फिर ऊन को बाहर ले जाना है, फिर इसको बुनना है, जिससे कि ये जो सफ़ेद या जो भी स्लिप वाले फंदे हैं वो फ्रंट की तरफ से क्लीन रहें, साफ रहें। इस बात का हमें बस ध्यान देना है। तो ये छह फंदे हम सीधे बुन रहे हैं।
ऊन अंदर की तरफ लाएंगे, बिना बुने हुए को फिर से बिना बुने हुए उतारना है और बुने हुए फंदों को फिर से सीधा बुनना है। ऊन अंदर की तरफ लाए, इसको उतारा, फिर ऊन बाहर ले गए और इनको बुना। तो सारी उल्टी सलाइयां इसी तरह से बुनी जाएंगी। जो तीसरी सलाई है वो पहली सलाई के जैसी ही है, लेकिन ये जो साइड में ऊन है ना, इसका हमें ध्यान रखना है, इसको हमें ऊपर ले जाना है जिससे कि ये साथ साथ चले हमारे। और फिर हमको ये वही छह फंदे सीधे बुनने हैं और बिना बुने हुए फंदे को फिर से उतारना है, अगले फंदे को बुनना है, इसको फिर से बिना बुने हुए उतारना है। तो इसी तरह से ये हम तीसरी सलाई बुनेंगे। फोर्थ रो चौथी सलाई सारी जैसे कि दूसरी सलाई थी उसी तरह से बुनना है। ये स्लिप स्टिच जो है इनको हमें ध्यान से उतारना है और बाकी फंदों को सीधा बुनना है। ये हमने बुना, ये ऊन अंदर की तरफ लाए, इसको उतारा और इसको फिर से सीधा बुना, ऊन अंदर लाए, इसको उतारा। ये हमारी फोर्थ रो हो गई। अब ये रंग बदलने का समय हुआ, टाइम आया। ये फिफ्थ रो है, चार सलाइयां बुन गई, अब हम रंग बदल रहे हैं। तो ये अब ध्यान दीजिए कि ये पहला हमने फंदा बिना बुने हुए उतारा, अगले फंदे को हमने बुना और इसको बिना बुने हुए उतारा। अब ये जो छह फंदे हैं, सिक्स स्टिचेस हैं, इनको हम ये लाइट कलर से बुनेंगे। इस तरह से ये fifth row second colour B colour use किया। अब इसके बाद हम यहां पर ये बिना बुने उतार रहे हैं, इसको बुन रहे हैं और इसको बिना बुने उतार रहे हैं। तो अगर इसको आप समझें तो ये देखिए यहां पर ये इन तीन फंदों में पहले ये प्रक्रिया थी बिना बुने वाली, वो यहां शिफ्ट हो गई, अगले तीन फंदों में शिफ्ट हो गई है। इस तरह से ये डिजाइन चलेगा। अब हम फिर आगे छह फंदों को सीधा बुनेंगे। बस यही हमको दोहराना है। थोड़ा शुरू में हमको समझ लेना है, फंदों को आगे पीछे करना पड़ेगा। ये हमारी फिफ्थ रो इसी तरह बुनी जाएगी। पांचवी सिलाई में फिफ्थ रो में क्योंकि डिजाइन आगे पीछे शिफ्ट हो रहा है तो ये आखिर के छह फंदे लाइट कलर से बुन दिए। जो बुने हुए फंदे हैं वही, जैसे कि सारी उल्टी सलाइयां वही हैं कि जो बुने हुए फंदे हैं उनको सीधा बुनना है और जो स्लिप कराए हुए फंदे हैं उनको हमें ऊन अंदर लाकर फिर से स्लिप कराना है। बस इतना ही हमको उल्टी सलाइयों में करना है। ये हमारी छठी सलाई है, सिक्स्थ रो है ये हमारी।
इतना आसान ये डिज़ाइन है, बस एक बार थोड़ा सा समझ में आ जाए, उसके बाद तो आप इसको बहुत आसानी से बुन सकते हैं। sarada knitting channel में बहुत ही आसान बुनाइयों के डिज़ाइन हैं, उनको आप ज़रूर देखें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। और इसी तरह से अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं, हम उसको समाधान करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। आप सबके सहयोग से ही हमारा चैनल अच्छा चल रहा है और हमें भी और अच्छा काम करने की प्रेरणा मिलती है। इस तरह से ये हमने दूसरे बी कलर से दो सलाइयाँ बुन ली। अब ये हमारी सेवेंथ रो आई, सातवीं सलाई है, वही इसको हमें दोहराना है। ये बिना बुने उतारेंगे, जैसे फर्स्ट रो और थर्ड रो एक जैसी थी, वैसे ही यहाँ पर ये जो दूसरे कलर की एक एक रंग की चार चार लाइनें हैं ना, तो उसकी जो पहली लाइन है दूसरे रंग की वो और जो तीसरी लाइन है वो दोनों एक ही जैसी हैं, तो कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है ये। इस तरह से ये हम बुन रहे हैं, पूरी सलाई इसी तरह से दोहराई जाएगी। ये सातवीं सलाई हुई है। आठवीं सलाई एट्थ रो, इसको हम ये जैसे सारी उल्टी सलाइयाँ हमने बुनी हैं उसी तरह से बुनेंगे। बुने हुए फंदों को सीधा बुनना है और बिना बुने हुए फंदों को हमें उतारना है। ये दो रंग में हमने आपको डिज़ाइन डालकर दिखाया। अब इसको हम आगे रिपीट करने की बात समझ लेते हैं कि कलर बदलना है, एक तो ये बात आ गई, और हमने जैसे समझा कि जो ये हमारा है, इसको आप स्लिप स्टिच वाला जो हमारा तीन फंदों का ग्रुप है, उसके आगे अगले कलर में ये शिफ्ट होगा। तो यहाँ पर ये तीन फंदों में है, तो एक तो हमें रंग बदलना है, तो हमने यहाँ पर डार्क कलर से इन तीन फंदों को बुन लिया। तो जैसे फंदे आते जाएंगे उसको हम उसी तरह से समझते जाएंगे। अब इसके बाद हम एक बिना बुने उतारेंगे, इसको हम बुनेंगे और इसको हम बिना बुने उतारेंगे। तो ये देखिए, ये छह फंदे हमारे फिर से डार्क कलर के हो जाएंगे और ये तीन फंदों का जो है ये आगे शिफ्ट हो जाएगा यहाँ। यही बस ध्यान में रखते हुए इस डिजाइन को हम बुन सकेंगे। ये बस ये हम ऐसे आ गए, ये छह फंदे हमारे यहाँ पर हो गए और अब इसको हमने बिना बुने उतारा, इसको बुना और इसको बुना बुने उतार लिया। तो इस तरह से ये हमारा डिजाइन आगे आगे खिसकता चला जाता है और इसकी सीढ़ी जैसी बन जाती है। बहुत ही सुंदर है और आसान है। एक बार थोड़ा समझने की बात है बस, फिर आपको कोई परेशानी नहीं होगी। इसको ये उतार लिया, इसको बुन लिया, इसको उतार लिया। आशा है आपको ये अब समझ में आ गया होगा।
क्योंकि ये हमने डिज़ाइन को शिफ्ट किया है तो अब लास्ट में हमारे ये तीन फंदे डार्क कलर के आएंगे। यहाँ पर ये आया हमारा स्लिप स्टिच वाला ग्रुप और उसके बाद ये तीन फंदे हमारे डार्क कलर के हुए। अगली सलाई जैसे सारी उल्टी सलाइयों में मैंने आपको बताया है उसी तरह से हम बुनेंगे। एक एक रंग से हमको चार सलाइयाँ बुननी हैं, तो वो जो दूसरी वाली हमारी सीधी सलाई आएगी उसको हमें वैसे ही बुनना है जैसे हमने पहली वाली सीधी सलाई बुनी है। इस तरह से अभी मैं एक बार आपको लाइट कलर तक और बुनकर दिखाना चाहती हूँ जिससे कि आपको डिज़ाइन एकदम समझ में आ जाए। तो अभी वीडियो अंत तक देखिएगा। उल्टी सिलाई का तो अब कुछ ज़्यादा बताने का है नहीं, मेरे हिसाब से ये तो आपको अब समझ में आ ही गया है। अब एक बार हम थोड़ा सा और समझ लेते हैं कि ये हमारे तीन फंदे स्लिप स्टिच वाला ग्रुप है, तो अब नेक्स्ट इन तीन फंदों में स्लिप स्टिच का ग्रुप जाएगा। तो वही हम बाकी फंदों को हमें इधर उधर समझ लेना होता है। तो ये हमने छह फंदों को अभी ये लाइट कलर से हम बुन रहे हैं और अब हम यहाँ पर ये स्लिप स्टिच वाला ग्रुप बना रहे हैं। उसके बाद फिर हम फिर डिज़ाइन ना अपने आप चलता चला जाता है, उसमें फिर आपको कुछ नहीं करना। छः तीन छः तीन का है, जैसे छः फंदे सीधे बुनने वाले हैं और तीन फंदे स्लिप स्टिच का जो ग्रुप है हमारा। तो इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन अपने आप फिर चलता जाता है। ये हमने ऐसे किया, फिर इसको स्लिप स्टिच किया, इसको बुना, इसको बिना बुने स्लिप स्टिच कर लिया। तो इस तरह आसान है, सुंदर है और आशा है आपको अब ये समझ में आ गया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप सबके सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात और मुझे बतानी है कि ये जो सलाइयाँ होती हैं ना, इसको आप थोड़ा ध्यान से एडजस्ट करिएगा। टाइट होने से ये अच्छा नहीं रहेगा। नौ नंबर आठ नंबर थोड़ा ऊन और हाथ के हिसाब से सलाइयों को एडजस्ट करें और सुंदर सी टोपी, sweater कुछ भी बनाएं। एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।